तो गाइस आज है ट्वेंटी एट्थ ऑफ अक्टूबर और अभी जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो रात के आठ बज रहे हैं और अभी तक भाई Singham Again की ऑफिशियली एडवांस बुकिंग को ओपन नहीं किया गया, चाहे वो नेशनल चेन्स हो चाहे वो सिंगल स्क्रीन हो। सिंगल स्क्रीन में लिमिटेड से भी लिमिटेड एडवांस बुकिंग को ओपन किया गया है, जिससे कोई फायदा नहीं होने वाला। भाई देखो दिन कितने बचे, आज ट्वेंटी एट तो क्या ट्वेंटी नाइन स्टार्ट होने वाला है भाई साहब, पता ही नहीं चलेगा, सुबह मैं वीडियो बना रहा हूं तो तीन दिन बचते हैं भाई, तीन दिन बाद मूवी ने रिलीज होना है। अब गाइस देखो बहुत बड़ा क्लैश है ये। साथ इसके बाद मेरी एक और वीडियो आएगी जो कि मैं थोड़ी देर बाद बनाऊंगा, एक या दो घंटे बाद, उसमें मैं आपको bhool bhulaiyaa 3 की भी एडवांस बुकिंग बताऊंगा एंड Singham Again की भी जो सिंगल स्क्रीन से एडवांस बुकिंग है बताऊंगा। आप लोग शॉक्ड हो जाओगे। लेकिन खैर ये Singham Again की एडवांस बुकिंग अभी तक ओपन नहीं हुई, कब होगी इस टॉपिक को जरा हम साइड पर रखते हैं। जो मेन टॉपिक है गाइस हम उस पर आते हैं और वो है भाई CBFC की रिपोर्ट। आप सबको ऑफिशियली न्यूज मिल गई होगी कि अभी थोड़ी ही देर पहले Singham Again की CBFC report है, यूए रेटिंग मिल चुकी है एंड जो रन टाइम निकल कर आया है वो बड़ा शॉकिंग है, वो है two hours and twenty four minute. अब देखो आप सबको लगभग एक से डेढ़ हफ्ता पहले मैंने न्यूज दी थी कि भाई मेकर्स ने फिल्म जो है वो CBFC के पास भेज दी है और जो रन टाइम एक्सपेक्टेड है वो two hours and thirty to thirty five minute के बीच में है, वही ऑफिशियल रन टाइम था। लेकिन CBFC के पास जब ये फिल्म गई तो फिल्म में अच्छी खासी कटिंग की गई है। कितने मिनट्स की कटिंग है, कौन से सीन को कट किया गया है, मैं ये सारी चीजें आपको बताने वाला हूं। बट उससे पहले वीडियो को लाइक करना बहुत ज्यादा जरूरी है, लाइक करो ताकि इसी अपडेटेड वीडियोस आपको जल्दी से जल्दी देखने को, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। यहां पर मैं आपको गाइस देखो डिटेल में नहीं बताऊंगा, मेरे पास डाटा है लेकिन डिटेल में इस वजह से नहीं बताऊंगा ताकि आप ना कोई चीज स्पॉइल ना हो। अगर आप भाई साहब जाने वाले हैं Singham Again को देखने तो मैं यही बोलूंगा कि थिएटर में जाकर ना आप एंजॉय करो, लेकिन मैं आपको मोटा मोटा बताऊंगा। 23 सेकंड का एक सीन है रामायण का, उसको कट कर लिया गया है। रामायण के अच्छे खासे सीन्स गाइस इन लोगों ने कट किए हैं, रीजन मुझे नहीं पता। ये 23 सेकंड का एक सीन था। अब आगे डिटेल है कि राम का सीता का किसका सीन है वो मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि बता दिया तो गाइस अच्छी खासी चीजें स्पॉइल हो जाएंगी, तो मैं नहीं चाहता कि जब आप फिल्म देखें तो आपका मजा खराब हो। आप सिर्फ सुनते जाएं। 23 सेकंड का रामायण का सीन था, उसको कट कर दिया गया। उसके बाद फिर ट्वेंटी, 23 सेकंड का एक और सीन था, उसको भी गाइस यहाँ पे कट कर दिया गया। अब I don't know ऐसा क्यों किया जा रहा है। उसके बाद 16 सेकंड का एक और सीन है रावण का। अब गाइस रावण ग्रैब करता है किसको, आप सबको पता है सीता को किस तरह, तो वो सीन 16 सेकंड का उसको भी यहां पे कट किया गया है। क्यों कट किया गया गाइस उसकी मुझे गाइस आप सबको मैं फिर बताऊंगा, मैं आपको नहीं बता सकता, बताऊंगा तो मेरे लिए भी थोड़ी सी गाइस जरूर प्रॉब्लम हो जाएगी। इसके बाद गाइस सिम्बा का एक सीन है जिसको मॉडिफाई किया गया है। बेसिकली ये जुबैर एंड सिम्बा के बीच में डायलॉग्स हैं, इनको मॉडिफाई किया गया है। अब वो क्या डायलॉग है वो भी मेरे पास है, लेकिन मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सकता। उसके बाद गाइस जो यहाँ पर मेरे पास न्यूज़ है वो 26 सेकंड का एक और सीन है जिसमें भी एक डायलॉग वगैरह है उसको चेंज किया गया है और रीजन बताई जा रही है कि इस डायलॉग से जो इंटरनेशनल में हमारी मूवीज रिलीज होती हैं, आपको पता है कई मूवीज में ऐसे डायलॉग्स होते हैं जिस वजह से ओवरसीज कई कंट्रीज में मूवी को बैन कर दिया जाता है, तो बस उस सीन को भाई साहब ऐसा डायलॉग था जिसको यहाँ पर हटाया गया है ताकि ये मूवी इंटरनेशनली जब सीबीएफसी में जाए तो कोई कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और at the end seven minute and twelve second यानी कि सात मिनट और बारह सेकंड की ये टोटल कटिंग की गई है, जिसमें गाइस जो मेजर सीक्वेंस थे वो रामायण के थे। उसके बाद सिम्बा का कोई फ्लर्टिंग डायलॉग सीन था, डायलॉग था कोई उसको डिलीट कर दिया गया। विजुअल डिपिक्टिंग कनेक्शन थे विद रामायण के साथ, सूटेबिलिटी मॉडिफाइड किए गए हैं। लेकिन यहाँ पर अच्छी खासी सात मिनट की कटिंग की गई है और ऐसा बताया जा रहा है कि इस सात सेकंड में अच्छे खासे सीन जिनसे थिएटर में गूज बम्स आ सकते थे जब वो देखने को मिलते तो उनको डिलीट कर दिया गया है। अब गाइज मैं ज़्यादा तो नहीं बोलूँगा क्योंकि आ, मुझे नहीं पता कि ये जो सीन है इनको कैसे बाईस रोहित शेट्टी ने दिखाया है, देखने पर ये कैसे लगे थे, तो सीबीएफसी ने कट कर दिया तो उनको हमसे तो बेहतर ही पता होगा। तो जो तो, जो न्यू ड्यूरेशन निकल कर आ रही है वो है two hours and twenty four minute. एक बात इंटरेस्टिंग यहां पर जरूर है, bhool bhulaiyaa 3 और Singham Again दोनों के रन टाइम को देखो तो Singham Again का रन टाइम कम है भाई, मतलब कि bhool bhulaiyaa 3 का रन टाइम है टू आवर्स थर्टी एट मिनट और यहां पर टू आवर ट्वेंटी फोर मिनट। भाई साहब किसके कैरेक्टर ज्यादा है यहां पर देखो Singham Again के बहुत ज्यादा अजय देवगन, अक्षय कुमार और रणवीर सिंह, टाइगर श्रॉफ, करीना कपूर, उसके बाद दीपिका, सलमान खान भी, उनको भी मैं जरूर बोलूंगा। विलन की बात करूं तो अर्जुन कपूर, जैकी श्रॉफ, तो इतने सारे कैरेक्टर्स को भाई साहब किस तरह से मैनेज करेगा सिंघम रोहित शेट्टी। लेकिन इतना मैं जरूर बोलूंगा कि अगर सारे कैरेक्टर्स बहुत अच्छे तरीके से मैनेज हुए हुए और कमाल कहानी हुई तो पब्लिक बहुत बहुत मैं बोलूंगा ना इंटरेस्ट दिखाने वाली है, क्योंकि फिल्म लेंथ ही नहीं है भाई, इतनी बड़ी ड्यूरेशंस की फिल्म इजीली तीन घंटा क्रॉस कर जाती है, लेकिन यहां पर गाइज वो प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो ड्यूरेशन कम है ये बात अच्छी भी है, लेकिन ये सीन कट किए गए हैं तो इनका मूवी पर कितना इफेक्ट रहेगा वो देखना इंपॉर्टेंट होगा। बाकी एडवांस बुकिंग की फिर बात करूं तो आ, मैं इतना ही बोलूंगा कि इससे पहले जो भाई रोहित शेट्टी की फिल्म आई थी सूर्यवंशी, उसकी एडवांस बुकिंग आखिरी दिन पर रिलीज हुई थी, लेकिन तब पेंडेमिक था और भी बहुत सी रीजंस थी, रोहित शेट्टी ये करते रहते हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी तक मेकर्स या तो सस्पेंस क्रिएट करना चाह रहे हैं या फिर मेकर्स की भाई साहब जो पीवीआर आइनॉक्स है या सिंगल स्क्रीन है उनके साथ डील नहीं बन रही। इन दो रीजंस के अलावा मुझे फिलहाल तीसरी कोई और रीजन नजर नहीं आ रही। देखो अगर डील नहीं बन रही तो मैं बोलता हूँ छोड़ो डील को भाई, आप रिलीज करो। पब्लिक भाई पागल हुई पड़ी है, मैसेज पे मैसेज मुझे आ रहे हैं कि Singham Again की एडवांस बुकिंग कब होगी बताओ भाई। मैं कैसे बताऊं, रोहित शेट्टी से जाके पूछना पड़ेगा। लेकिन अगर दूसरी रीजन है कि हाइप क्रिएट करने का चक्कर है तो I think so उससे कोई फायदा नहीं है, क्योंकि फिल्म की हाइप तो ऑलरेडी इतनी ज्यादा है। अगर मैं अभी पोल डालूं Singham Again versus Bhool Bhulaiyaa 3, मुझे बिलीव है सारे Singham Again पर करेंगे क्योंकि पब्लिक देखना चाहती है। बट देखते हैं कि एडवांस बुकिंग वाला सीन कब रिजोल्व होता है, हो जाना चाहिए भाई। मैं बोलता हूं कि अभी जब ये मैं वीडियो खत्म करूं, देखूं इधर भाई साहब अपडेट्स, तो क्या पता मेकर्स ने अनाउंसमेंट किया। बाकी hope for the best. Video पसंद वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अगली आने वाली thanks for watching.
Saw the trailer at the launch that day, the maximum claps in the theater was when Akshay sir came in the trailer in the entry. जब अक्षय सर की एंट्री हुई ना हेलीकॉप्टर पे सूर्यवंशी बन के, पूरा थिएटर एक्सप्लोड हो गया ताली बजा के। Siddharth, he is a superstar. He is a superstar. His ratio of hits and flops is amount of films he does. He does 5 films a year. And the amount of hits Akshay sir has given, he's one Friday away from a blockbuster. I'm telling you, this Diwali, when Singham Again comes in theaters, right? When Akshay sir enter the, <laughs> the on screen, <laughs> right? The public will go berserk. When Housefull 5 will come, when uh, Welcome to the Jungle will come, when uh, Hera Pheri will come, the public toot toot ke theater jayegi. Understand one thing, his films that didn't do well now also didn't do well in the pandemic, post-pandemic era. When the when people are not going for every film, and yes, he did a lot of films. So every few months there was a release of his, his uh, coming. At the same time, and Oh My God 2 did 150 crores, which became such a big hit. He had a 20-minute role, but what star power whenever he comes in the film. He's one Friday away, and I'm telling you, Singham Again.